अजमेर में चोटी कांड का रहस्य।
दरगाह बाजार क्षेत्र के अंदरकोट इलाके में कटी एक मुस्लिम युवती की चोटी। घटना के बाद पूरे क्षेत्र में फैली सनसनी। दरवाजे पर अपनी मां के साथ बैठी थी बारह वर्षीय युवती। अचानक चोटी का एक हिस्सा कटकर गिर गया। रहस्यमयी तरीके की इस घटना से क्षेत्र में हुआ चर्चाओं का बाजार गर्म। देश भर में महिलाओं और युवतियों की चोटी काटने की घटनाओं के कारण दहशत फैली हुई है। किशनगढ़ में एक महीने पहले एक महिला की चोटी कटने के बाद सनसनी फैल गई थी। वहीं अजमेर के दरगाह बाजार स्थित अंदरकोट इलाके में बारह वर्षीय एक मुस्लिम लड़की की रहस्यमय तरीके से चोटी कटने की घटना से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। घटना शाम चार बजे उस समय घटी जब मुस्कान नाम की युवती अपने घर के दरवाजे के पास अपनी अम्मा के साथ बैठी हुई थी। आठ वर्षीय इस युवती की चोटी का एक हिस्सा अचानक गिरकर अलग हो गया। युवती की लगभग पाँच इंच चोटी कटी है। युवती ने पास बैठी अम्मा को इस बात की जानकारी दी तो वह भी चौंक गई। न तो वहां कोई आया और न ही किसी ने कैंची चलाई। बावजूद उसके लड़की की चोटी के बाल कट के जमीन पर गिर गए। जैसे जैसे इस घटना की जानकारी लोगों को मिली, युवती के घर पर आस पड़ोस के लोगों का आना शुरू हो गया। युवती के पिता और अम्मा ने लोगों से सलाह मशवरा कर चोटी के कटे हुए बालों को पानी में ठंडा किया, लेकिन इस घटना के बाद क्षेत्र में एक अजीब सी दहशत का माहौल बन गया है। मुस्कान की चोटी कटने के बाद पूरे क्षेत्र में कई सवाल बनने शुरू हो गए। लोग एक दूसरे से इस रहस्य को समझने का प्रयास करने लग गए कि आखिर युवती की चोटी काटी किसने है। दहशत का ऐसा आलम रहा कि युवती के पिता ने कई लोगों से संपर्क कर उसकी बेटी के साथ हुई वारदात की जानकारी देकर उनसे सुझाव मांगे। बहरहाल देश भर में अब ऐसी घटनाएं कम ही घट रही हैं, लेकिन दरगाह बाजार के अंदरकोट इलाके के मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में हुई इस घटना के बाद चर्चाओं का बाजार फिर से गर्म हो गया है।
मेरी बेटी का मुस्कान नाम है, आठवीं क्लास पढ़ती है। इसके सर के बाल कट गए, हम लोग के सामने यहाँ बैठे रहे, सामने सामने कट गए।
किस तरीके से कट गया, क्या हो?
अम्मा बैठी है, हम अब बच्चे बैठे, सब सामने कट गए, मालूम नहीं पड़ा कैसे कट गए, चुटिया कट गई।
फिर आगे आपने क्या किया फिर?
हमने क्या किया, फिर उसको नीला उला दिया, उसके थोड़े और बाल काट दिए अपने कि भाई उसको पावजन अगर फैल रहा है, उसके बाल काट दिए, फिर नीला दिए, नीला के दम कर दिया थोड़ा सा। इंशाअल्लाह अभी अच्छा है।
क्या लगता है कि क्या क्या हो सकता है ये?
ये हो क्या सकता है, अब कुछ मालूम था, जब दिख ही नहीं रहा था आदमी बता क्या सकता कैसे कट गया, क्यों कट गया, क्या हुआ।
ऐसी घटनाएं और आसपास भी कहीं हो रही हैं क्या?
हाँ, और यूपी में हो रही है, इधर तो अभी पहला घटना अपने यहाँ हुई। अब आगे अजमेर में अपने पहले घटना हुई, यूपी में हो रही, इलाहाबाद में हो रहा, प्रतापगढ़ में हो रहा, सब इधर तो चलिए, अब पहला घटना यहाँ हो गया।
अजमेर इंदरकोट में।
इस घटना से यहाँ वालों में कैसा भय है?
सब दहशत फैल गई, भाई ऐसा कैसा हो गया, क्यों हुआ, काय के लिए हुआ, नज़र बंद है, दिख ही नहीं रहा। आदमी दिखे तो आदमी कुछ काम भी करे, समझ जाए, इंक्वायरी भी करे, अब दिख ही नहीं रहा, सामने चुटिया कट जा रही है।
कितने इंची बाल कट गए थे अंदाज़ा?
अरे कम से कम कुछ नहीं तो पाँच इंची बाल कट गए। हाँ, तो उन्हें चोटी पकड़ नहीं ली तो पूरे काट देती हो।
फिर आप अच्छा।
अच्छा, उन्होंने जरा इशारा पड़ा तो उन्होंने चोटी पकड़ ली, चोटी पकड़ ली, जो उसका हाथ में तो काट ली। और दिखी भी नहीं, अम्मा बैठी, सब सब बैठे हैं आस पास, हाँ सभी बैठे, सबके सामने कट गई।
घर परिवार में सब साथ में थे।